जिस स्मार्ट तरकीब से mumbai पुलिस ने krk को सीधे airport से उठाया और डायरेक्ट अब उनका जेल जाने का टाइम आ गया है, वैसी ही स्मार्ट तरकीब अब krk ने लगाई है कि वो आज तो जेल नहीं जाएंगे। krk को आज अदालत में पेश किया गया, उन्हें 14 दिन की जुडिशियल कस्टडी सुना दी गई। krk ने बेल के लिए अप्लाई किया है, अब वो बेल आएगी नहीं आएगी ये एक अलग बात है और कल गणेश चतुर्थी की छुट्टी है। इसी बीच खबर आ रही है कि krk को जेल ले जाते वक्त पुलिस को अचानक से अपना प्लान बदलना पड़ा है और अब krk को जेल नहीं बल्कि वहीं शताब्दी हॉस्पिटल में ले जाया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक krk को सीने में दर्द की शिकायत हुई है। जेल जाने का फैसला सुनाने के बाद krk को ये दिक्कत हुई, जिसके बाद पुलिस वाले उन्हें शताब्दी हॉस्पिटल लेकर गए हैं और वहां पर हॉस्पिटल वालों ने उन्हें एडमिट कर लिया है और अब उनके जो ज़रूरी मेडिकल टेस्ट है वो किए जाएंगे और आखिर ये सीने में दर्द की शिकायत उन्हें क्यों हुई इसकी जांच की जाएगी। अब ये जांच आज होती है, कल होती है या krk की तबीयत कितने दिनों में ठीक होती है, उतने दिनों तक krk को हॉस्पिटल में ही रहना होगा। वो जेल जाने से बच गए और इसी बीच हो सकता है कि krk की बेल पर सुनवाई हो जाए और krk को बेल भी मिल जाए। इधर krk के arrest होने पर सभी तरफ दो तरह के रिएक्शंस आ रहे हैं। एक तरफ वो लोग जो ये कह रहे हैं कि krk को साजिश के तहत arrest किया गया है, एक ट्वीट के बदले इतनी बड़ी सज़ा किसी को नहीं मिल सकती है, और दूसरी तरफ वो लोग जिनका ये मानना है कि krk जैसे शख्स को जेल में ही रखना चाहिए, उन्होंने बहुत लोगों पर नेगेटिव कमेंट्स किए हैं और सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं वो माहौल ख़राब करते थे। आपका क्या कहना है इस पूरे मामले में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।